तो कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब बढ़ी होंगे मज़े में होंगे खुछ होंगे और अबाद होंगे मैं हुम वश्चर सोगा आज कुछ जादे इंट्रेस्टन किसम के होने लग गिए बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है सिधर मैं आपको टाइडल की तरफ आता मतलब पाकिस्तानी मीडिया है मतलब है रहान हो गई है क्योंकि बारत का रिजर्व इतना तेजी से उपर जा रहा है का हमें आज कॉमेंट सेक्षन में भी एक भाई बो रह थे के छे सो चालीस बिलियन डॉलर का तक्रीब हो चुका है बारत का रिजर्व बाई पांच छे मतलब करते हैं इस वक्त इंडिया के जो सेंट्रल बैंक है उसके पास कोई 640 अरब डॉलर के रिजर्व पर रहे हैं डॉलर की कीमत में इतना इजाफा हो गया है कि गुजश्टा दस महीनों के सारे रिकॉर्ड तूट गए हैं इस वक्त एक डॉलर जो है यह 166 रुपे 29 पैसे में मिल रहा है अस्ट्रेलिया के प्राइम मिस्टर अरने यह कहा और बड़ी इंपॉर्टन चीज़ अरने कहा के हर चीज़ का जो आंसर है अबाट चाइना वो इंडिया है इस वर्ड बिग वर्ड वर्ड तूशी है कि पाकिस्तान में इस दवाज़ा है सबसे जल्दाब मोटर सैकलें यह वर्ड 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 है तो आपको उसमें भी अगले एक साल में कोई बहतरी नजर नहीं आती है ट्रेड डैफिसेट कम हुआ है और जो रिमिटेंस बढ़ी है इससे भी आप एकॉनमी को मुस्तेकम होते नहीं देख रहे हैं हमारा रुपया क्यों कम फिर भी गिरता जा रहा है जबके हमारा गया साथ अरब डालर हमें अभी 23 तारीफ को आएमेफ से भी मिल रहे हैं तो भी हमारा रुपया जो है वो क्यों किरता जा रहा है इस वक्त इंडिया के जो सेंट्रल बैंक है उसके पास कोई 640 अरब डालर के रिजर्फ पड़े हैं जबके हम जशन मना रहे हैं 22-23 अरब ड जो पड़ रहे हैं उनके पास 46 अरब डालर पड़े हैं यहां पर सुप्लाइएं डमांड का मामला है अगर पांकिस्तान की मार्केट के अंदर डालर की सुप्लाई जो है वो शॉट हो जाएगी तो डालर की कीमत बढ़ जाएगी तो डालर की कीमत कम हो जाएगी आपने जो अरब डॉलर का गैप आया था पया जो गिर रहा है इसका इंपक अप सोचके कि जितनी भी इंपोर्टिट चीजे हैं वो पाकिस्तान में महंगी हो जाएंगी मुझे खच्छा इस चीज़ का है एक निया महंगाई का तुफान सामने आएगा यह जो मालबा नेवल एक्साइजिस हैं यह हो रही है तुवटिश्थ ऑगस्ट से लेके तुवटिनाइथ जो है वो इसके उपर और जिसमें ऑविएसली जो क्वार्ड कंट्री जिसमें इंडिया, युएस, उस्ट्रेलिया और जिपान जो हैं वो पाटिसिपेट कर रहे हैं जो इसके बारे में यह कहा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया जो इस एक जाता है कि भारत इसकी जगाख़गा है पोटेंचिल एंड कर देट सिचुएशन बैसिकली की जो ऑस्ट्रेलियंस हैं वांटिट के हमारे जो तालुकात हैं इंडिया के साथ अच्छे हो अगर आपको याद हो जो ऑस्टेलिया के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे टोनी अबट और और उन्होंने एक बैसिकली फ्र प्राइम मिनिस्टर हैं लेकर वो कहा करते थे कि जो चाइना के बारे में हर क्वेस्टिन का जवाब है वो इंडिया जिस तरह वह बात है नहीं कि जो ट्रेड है वह भी आटिस अगोट इकनॉमिक्स पॉलिटेक्स की सारी चीज़ें जो हैं ते गो साइड बैस साइड प्रोड ने यह कहा बैक इन 2014 जब यह अरेंद्रा मोधी तब इंडिया के प्राइम मिस्टर थे प्रोड ने कहा कि इंडिया ओविस्ली देट एट अकॉंट्स पर डिमॉक्रिसी और इंडिया के अंदर जो स्टील और फर्मसूटिकल है उसमें अल्मोस दुनिया पे नंबर 66 रुपे 29 पैसे में मिल रहा है पाकिस्तानी रुपे की कदर में 8.5 पीसद की कमी एल एंजी समेट जाहरे पेट्रॉलियम असनुआत की जो कीमते हैं इसको भी अपनी लपेट मिलेगी जिसे महंगाई और पैदावारी खराजात जाहरे बढ़ेंगे और इसके नतीजे में खराजात के साथ-साथ बरामदाद के जाफे पर जोर देना मुश्किल हो जाएगा हमें तो बताया जाता है कि जरह मुबादला के जखायर बढ़ गए हैं रेमिटेंस के हमारे बढ़ गए हैं हकूमत भी डॉलर को क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रही है अगर मैं आपको यह ब VTI के दौर में 166orts28 दॉलर or 18 ג sniff सब्सक्राइब बढ़ त़ पाकिस्तान में हम्ने बाग पर जाधे मोटर सैक्लिए हैं तो और सानी हैं हैं आप होगी हैं अवस्का पाकिस्तान की तारीख के वन थाड कर्जे ये ले चुके हैं बाकी जो तू थाड कर्जे जो है वो बिल्कुल सही बात है है चाचा बाउक हो गया है जुब वो फिल्कुल सही बाइक जाए नहीं थाउना है रहे है जुब नहीं है बताते हैं कि चीन से कितने लिए, सौधी अरब से कितने लिए, मुतधारा भामारास से कितने लिए, आईए मेपलाइए, आप से पाकिम्स्तान की एक्सपोर्ट बढ़ाकर कुछ रही है, अभी लोगों के लिए जो मसायल पैदा कर रहे हैं अभी से, इतनी मुश्किलाइट प काफी बात चर्चा हुई है कि मतलब इंडिया के और जैसे कि बोला फोरिस्क रिजव चेह सुचालिस बिलिन डॉलर होगा है, अब तो रश्या पीछे बहुत चला गया होगा, बहुत जादा पीच्छ नमबर पर आगे, आप तो इंडिया मतलब थार्ड पर भी आने के जाओ रविट कार सकते हैं तो वो सिर्फ एक कंट्री है वो इंडिया और इसमें कोई शाक निया बहुत बढ़ एक अपनाई कर्ज में आप देख लो इंडिया की मतलब एक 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 उल रहा है, मतलब जो पॉपुलेशन हो गई हर चीज में एक एक उल तो उसलाद से लिए औ एक परदान है, मुल्क आगे चलता है, पर भी मुल्क एक सिपनी चलता है, चलो समझ आती है बंदे को, यार पैसा आ रहा है, पैसा मतलब हो, हाँ ये एक मानने की बात पड़ेगी, कि आज तक सबसे ज्यादा जो है इन्होंने इन्होंने इक्सपोर्ट्स की हैं, सबसे ज्यादा हुआ है, ये चीज़े जो माननी वाली बात है, लेकिन वो मानेंगे, और दूसरी महन बात ये है, कि यार इसमें, जिस तरह वो बाई एक बोल रहे थे, बाई भी 60 परस्टन लोग नहीं लेचें, ये थोड़ा बात है, क्योंकि आजकल आर गार में दो तो तो है, तो इनको महिंगा ही काम काया है, फितन रही है ने पयूँा हो जहिए मतलब दूसरी महिंगी है आप छीज़ जो भी मंहिंग पढ़िए हैं trader, बोफ महिंगी पढ़िए ये इंपोर्त अपकी आपने मूधी पढ़िए, मेंगू पढ़िए तो मेंहिं पद ऐं काम होगा महंगाई न होए लिए लेकिन जो सैलरी से वगेरा है व imagery वगया है लगा यह झाँ हो चीजा शैलरी सकाव उर पहले जो मजदूर था वह नékर तो तो फार्ख का यहां पर जो हजा लगा तो महिडे है कि कि देखो इंडिया में भी महंगाई हुई होगी चीज़े काफी लेकिन वह इस लिहास उनको फॉर्ट रिजर्फ बता है अपने देश भी उनकी हर चीज त्यार है उतर डालर भी बहुत सस्ता है हमारे मुल्ट में सबसे ज्यादा महंगाई की महन वज़े यह है कि हमारे पास एक तो इन्वेस्टर जो आना इन्वेस्टर की कम ही है दूसरी महन बात यह है कि मेड इन पाकिस्तान की कोई चीज ही ने उतर मेड इन इंडिया चल रहा है और किसी वज़े से देखो उन लोगों को जॉब भी मिली है पैसा भी अपने मोल्ट में ही है तब ही रिजर्फ बा अलग नट रहा है और बाइ